संविधान ये सिर्फ एक लिखित दस्तावेज नहीं है, बट इसकी एक आत्मा भी है और इसी आत्मा को बेसिक स्ट्रक्चर कहा जाता है। कोर्ट में जिस व्यक्ति ने यह दलील दी और जिसके बाद आने वाले जुडिशियल डिसीजंस की मजबूत नींव रख दी गई, ये कहानी उसी व्यक्ति की है। कहानी कहां से शुरू करूं? एक व्यक्ति जो इंग्लिश का लेक्चरर बनना चाहता था लेकिन बन नहीं पाया क्योंकि उसकी जगह किसी एक्सपीरियंस लेडी को दे दी गई। एक व्यक्ति जो इंडियन सिविल सर्विसेज करना चाहता था परंतु उस समय एक महामारी चल रही थी और वो एग्जामिनेशन फॉर्म नहीं भर पाया। एक व्यक्ति जिसके फादर हमेशा चाहते थे कि वो एक लॉयर बने और जब लेक्चरर नहीं बन पाया, इंडियन सिविल सर्विसेज का एग्जाम नहीं दे पाया, तो उसने लॉ की पढ़ाई शुरू करी और एक ऐसा लॉयर बना जिसे आज तक के भारत का सबसे बेहतरीन लॉयर कहा जाए तो गलत नहीं होगा। नमस्कार, मेरा नाम है ललित और आपका स्वागत है legalclinicbylalit में। श्री nanabhoy Ardeshir Palkhivala, short में कहूं तो नानी पालकीवाला। किसी मशहूर मनोवैज्ञानिक ने कहा था कि लक क्या है? लक एक इंटरसेक्शन है जो हार्डवर्क और अपॉर्चुनिटी इसके बीच में आता है और आज श्री नानी पालकीवाला की कहानी से यह साबित हो जाएगा। ये वो दौर था जब पारसियों के सरनेम वो क्या बिजनेस करते हैं उसके हिसाब से तय किए जाते थे। palkhivala का परिवार पालकी बनाता था जो कि 4 सर्वेंट कैरी किया करते थे और जो बड़े बिजनेसमैन थे, लॉयर थे, पैसे वाले लोग थे, उन्हें जब ट्रेवल करना होता तो वो उसी पालकी में ट्रेवल करते क्योंकि मोटर गाड़ी तो आई नहीं थी। नानी अपने माता पिता की 3 संतानों में से दूसरी संतान थे और उनके माता पिता एक डिवोटेड कपल थे। नानी को बचपन से किताबें पढ़ने का बहुत शौक था। वो अपनी क्लास के सबसे इंटेलिजेंट बच्चों में काउंट होते थे। नानी की एक और खास बात थी, वो टाइम को लेके बहुत ही ज्यादा पाबंद और संजीदा थे और हमेशा अपने आप को किसी ना किसी किताब में व्यस्त रखते थे, जबकि उनके साथ के बच्चे अपना समय खेलने में या दूसरे कामों में लगा देते थे। नानी ने अपने स्कूल की पढ़ाई master tutorial high school Bombay से पूरी की और उनकी पढ़ाई की लगन देख के उनके प्रिंसिपल ने उनसे ट्यूशन फीस भी नहीं ली थी। बहुत कम लोग जानते हैं कि आज जिस बेहतरीन वकील की हम बात कर रहे हैं वो अपने बचपन में खुल के बोल भी नहीं पाता था और हकला कर बोलता था और इसी वजह से उनके पिता ने एक बार उनके मुंह में जीभ के नीचे बादाम रखकर बीच पर दौड़ने के लिए कहा था। नानी इंग्लिश का लेक्चरर बनना चाहते थे, इसलिए उन्होंने सेंट जेवियर कॉलेज से 1940 में बीए ऑनर्स किया। बीए करने के बाद उन्हें लोकल कॉलेज में लेक्चरर की पोस्ट के लिए अप्लाई किया, पर क्योंकि एक महिला का पहले से टीचिंग का अनुभव था इसलिए नानी का सिलेक्शन नहीं हो पाया। कहते हैं कि अपनी बाकी जिंदगी नानी उस लेडी लेक्चरर के साथ संपर्क में रहे और बहुत सालों तक उस लेडी को लंच और डिनर पर भी लेके जाते रहे। ये नानी का तरीका था उस लेडी को thank you बोलने का, क्योंकि नानी ये मानते थे कि उस लेडी की वजह से ही वो आज लॉयर बन पाए हैं। खैर, लेक्चरर ना बन पाने पर नानी ने उसी कॉलेज से एमए ऑनर्स किया और उस समय किसी जानकार के कहने पर उन्हें सिविल सर्विसेज का मन भी बनाया। पर क्योंकि उस समय दिल्ली में एक महामारी फैली हुई थी, इसलिए नानी फॉर्म नहीं भर सके और वो सपना भी अधूरा रह गया। जब कहीं बात नहीं बनी तो नानी ने अपने पिता के कहे अनुसार गवर्नमेंट लॉ कॉलेज बॉम्बे में दाखिला ले लिया और अपनी हर क्लास में फर्स्ट क्लास फर्स्ट आए। उस समय एडवोकेट बनने के लिए लॉयर्स को एक बहुत ही डिफिकल्ट एग्जाम पास करना होता था, जिसे कहा जाता था एडवोकेट ओएस एग्जामिनेशन। और नानी ना सिर्फ उस एग्जाम में पास हुए बल्कि हर सब्जेक्ट में हाईएस्ट मार्क्स आए और यहीं से शुरुआत हुई एक बेहतरीन एडवोकेट की। करियर की बात करें तो लॉ कॉलेज के बाद नानी ने सर जमशेदजी कांगा के चैम्बर्स को ज्वाइन कर लिया। कांगा उस समय बॉम्बे बार के लीडर थे और 1922 से 35 तक बॉम्बे के एडवोकेट जनरल रह चुके थे। कांगा का चैम्बर उस समय बेहतरीन एडवोकेट से भरा हुआ था। RJ Cola, HM Seervai, ये वो नाम हैं जो उस समय सर जमशेदजी कांगा जी की लॉ फर्म में ऑलरेडी प्रैक्टिस कर रहे थे। नरीमन बताते हैं कि सिर्फ 2 साल में नानी ने अपने लिए वो मकाम हासिल कर लिया था कि लॉ फर्म में उनको बताए बगैर कोई भी मैटर बॉम्बे हाई कोर्ट में नहीं जाता था। इस समय कांगा जी के चैम्बर में इतनी जगह नहीं होती थी कि सभी सीनियर्स और जूनियर्स अपने केसेस की मीटिंग के लिए वो जगह को यूज कर सकें और इसी वजह से नानी ज्यादातर अपनी मीटिंग्स कार में ही ले लिया करते थे। आइए नानी के कुछ बेहतरीन केसेस की बात करते हैं। वैसे तो नानी पालकीवाला ने बहुत सारे केसेस लड़े और जीते, पर उनमें से कुछ फेमस केसेस को डिस्कस किए बिना वीडियो पूरा नहीं किया जा सकता। privy purse केस, जिसमें palkhivala ने यह दलील दी कि संविधान की वैधानिकता से ज्यादा संविधान की नैतिकता जरूरी है। उन्होंने केस तो जीत लिया, पर सरकार ने संविधान में संशोधन करके privy purse को फिर भी खत्म कर ही दिया। जब नानी को केस लड़ने के लिए लोगों ने क्रिटिसाइज किया तो नानी ने कहा कि संविधान में जो वादे निहित हैं वो सिर्फ उनको डिफेंड कर रहे हैं। Kesavananda Bharati case, केरल सरकार ने 2 भूमि सुधार कानून बनाए। इन कानूनों से केरल सरकार केशवानंद भारती के इदनी मठ पर पाबंदी लगाना चाहती थी। केशवानंद कानूनों की वैधिकता को लेकर कोर्ट पहुंच गए और उन्होंने कहा कि ये कानून उनके आर्टिकल 26 का हनन कर रहे हैं और उनके संवैधानिक अधिकार जो उन्हें अपने धर्म कर्म करने के लिए एसेट जोड़ने का अधिकार देते हैं उसके खिलाफ हैं। ये मामला सुप्रीम कोर्ट तक गया और जहां नानी सीधा केंद्र सरकार को चुनौती देने लगे। भारत के इतिहास में पहली बार 13 जजेस की बेंच गठित की गई।
इस केस की सुनवाई 68 दिनों तक चली और फैसला 7-6 के बहुमत से केशवानंद के पक्ष में आया। जस्टिस HR Khanna ने एक बार कहा था कि नानी जब केंद्र सरकार की रिव्यू पिटीशन के खिलाफ आर्ग्यूमेंट्स कर रहे थे तो मानो ऐसा लग रहा था कि नानी नहीं बोल रहे हैं, बल्कि खुद कोई देव उनकी आवाज में बोल रहा है। एक ध्यान देने वाली बात यह भी है कि इस केस को लड़ने वाले नानी पालकीवाला और केस को दायर करने वाले केशवानंद की कभी मुलाकात नहीं हुई। कहते हैं कि केस के दौरान एक बार सोली सोराबजी और डीएम पोपट केस के कुछ पेपर्स को होटल में भूल गए थे और डीएम पोपट ने बाहर खड़ी हुई एक अननोन टैक्सी जिसमें चाबी लगाकर ड्राइवर छोड़ गया था उसको स्टार्ट किया और होटल जाकर पेपर ले आए और फिर टैक्सी वहीं खड़ी कर दी। नानी किस तरह अपने सामने वाले लॉयर पर भारी पड़ते हैं, इसके लिए एक किस्सा सुनिए। नानी ने एक बार कोर्ट में कहा कि एक महान लॉयर ने कहा है कि संविधान आम कानूनों की तरह नहीं है जिसमें कोई भी बदलाव किया जा सकता है। अगर सरकार अपनी मर्जी से संविधान बदल सकती है तो मूल अधिकारों का कोई महत्व नहीं रह जाता। जब जज इस बात से एग्री हुए और जज ने पूछा कि आप किस महान लॉयर की बात कर रहे हैं, तो नानी ने कहा कि मैं SM Seervai की बात कर रहा हूं। और मजे की बात क्या थी कि नानी के खिलाफ उस केस में सरकार की तरफ से सिरवई ही पैरवी कर रहे थे। केसेस के अलावा नानी अपनी बजट स्पीच के लिए भी बहुत फेमस थे। जब बजट पेश हो जाता उसके बाद उनकी बजट स्पीच सुनने के लिए लोगों का सैलाब उमड़ता था और इसके लिए स्टेडियम तक बुक किया जाता था। ऐसा नहीं है कि नानी सिर्फ सरकार के खिलाफ ही केस लड़ते थे। 1975 में जब इलाहाबाद हाई कोर्ट ने Rajnarayan versus state of Uttar Pradesh case में इंदिरा गांधी की सदस्यता रद्द कर दी और चुनाव धांधली के चलते निरस्त कर दिया, तब इंदिरा गांधी की तरफ से नानी सुप्रीम कोर्ट में लड़ने के लिए तैयार हो गए, पर इमरजेंसी लग गई और नानी ने केस से अपना नाम वापस ले लिया। 1977 से 1979 तक palkhivala यूएस में भारत के राजदूत भी रहे। नानी के अंदर बाकी लॉयर से क्या अलग था? जस्टिस खन्ना कहते हैं कि नानी की phenomenal mind, deep sense of morality और न्याय के प्रति उनका झुकाव और इन सबसे ज्यादा उनका डेमोक्रेसी में विश्वास उनको बाकी सब वकीलों से अलग बनाता था। श्री नानी पालकीवाला की कहानी आपको कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं और ऐसी ही इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें। स्वस्थ रहें, सशक्त बनें। जय हिंद, जय भारत।